हेलो गाइज वेलकम बैक टू अनादर गेम प्ले वीडियो तो गाइज हम दुबार से लेके आ चुके हैं अब के लिए एक नया गेम प्ले वीडियो तो गाइज हम गेम के ले जा रहे हैं वो है गाइज एक होरर गेम और उस गेम का नाम है आइस स्क्रीम आप सोच रहे होगा चुरू करते हैं बिना किसी देरी के तो फाइनली हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है हे टेक लुक अराउंड बाइ स्लाइडिंग फिंगर ओन दे स्क्रीन ओके गाइज हमें इंस्ट्रेक्शन देरां फॉलो करते इंस्ट्रेक्शन को रोजआए हो बिन्डूओं प्रेज द इंट्रेक्शन तो गाइस हमें इंट्रेक्शन दे करना है और यहाँ पर आइस क्रीम का एक वेंट दिखरा है जहां पर गाइस वही आदमी है आइस्क्रीम वॉला लेकिन गई इस गेम का नाम आइस्क्रीम नहीं आइस्क्रीम हैं Jour Presents यहां पर एक बच्चा आया जो कि आइस्क्रीम में चाहता है लेकर बॉप है ज बच्चे को जमा दिया है और क्या करने वाला उस बच्चे के साथ इसने हमें देख तो नहीं लिया हम चुप चुके हैं गाइस और इसने उस बच्चे को उठा के अपने वैन में रख लिया है डेट बॉय नीड यूर है फाइंड रोप इन दा ड्रॉर तो गेट डाउन तो दा स्ट्रीट तो गाइस हमें इस ग ड्रॉर हैं तो गाइस मैं यहां ड्रॉर चेक करने वाला हूं सारे और देखते हैं गाइस रोप फाइनली गाइस हमें रोप मिल चुका है और गाइस यही वह विंडो यहां पर गाइस यह रोप लगा दिया लेकिन गाइस यहां पर एक स्लिंग शॉट है और यहां पर इसम find a place to hide तो guys हमें एक hiding place ढोड़ना पड़ेगा जो कि guys यह हो सकता है तो guys हम यहाँ छुप जाते हैं और देखते हैं यहाँ पर guys निकल चुका है यह ice cream वाला डेंजर आदमी और यहाँ पर guys अब देख सकते हैं यह जा रहा है और किरने क्या वाला guys मुझे नहीं पता और यहाँ पर इससे पीछे से कुछ गिर चुका है यह एक रुमाल सा यह डाइरी सा guys मुझे लग रहा है और यह कहां जा चुका है मुझे नहीं पता नो प्रेस दा पटन टू एक्जिट ओके guys हम बाहर जा सकते हैं दा आइस्क्रीम मेकर हैज ड्रॉप ए मैप गाइस यह एक मैप है और guys हमें इसे उठाना है उसके पहले मुझे देखना पड़ेगा guys वो है कहां और guys यहाँ पर मेरे को कहीं दिख तो नहीं रहा guys उठा लेते हैं यह मैप को और guys अब हम मैप का क्या करना पड़ेगा और guys यह आ चुका है मेरे को guys लगी रहाता यह यहीं कहीं होगा और guys मैपना श्लिंग शॉट उठाने वाला हूँ इस पर शूट करके देखना guys क्या होता है पहले मैप को फेक देता हूँ और शुट अपना उठा देता हूँ guys यहां पर मेरे को इसको एक बार शूट ना पड़ेगा मत्वे मारूबगार हहाँ रखके इस मत्वे बारना मेरे को मत्वेधं भी मार ना था और guys मैंने मार दिया है यहां पर guys मैंई से उठा लेता हूँ इसे भी ले चलते हैं अपने इस व lud में काइब देते हैं निया हो और यहां पर सौचाने में का पर या क्लिक कर दिया तकी पर धोला हूत एफटेर एरिया तो फाइनलि हमारा एफटेरिया आ चुका है और हम सीधा वेन्य उठाके ले आए गाईज उसका और यहां पर मैं आ चुका हूँ और वो भी मेरे ख्याल से मेरे पीछे-पीछे आ चुका होगा मेरे को गाई सबसे पहले स्लिंग शॉट उठाके अपने सेफटी करने लेकिन गाईज बुरी बात यह है कि इसमें सिर्फ एक ही एमो है और गाईज अब देख सकते हैं वो सामने से आ रहा है एक बार मत्य पर रखके बज़ाना पड़ेगा गाईज यहाँ पर मैंने इसे बज़ा दिया मत्य पर रखके और यहाँ पर अब स्लिंग शॉट का कोई काम नहीं है गाईज इस डूर को खोलते हैं और यहाँ से गाईज कुछ ढूनने कुछ करते हैं ओईल यहाँ पर गाईज मुझे एक ओईल मिल चुका है और यहाँ पर मैं इसमें से कुछ ढून सकता हूँ गाईज एक बार चीए मेर को यहाँ से एक्सेस लेने के लिए और गाईज वो उसने मेर को देख लिया है और गाईज मैं इसे कन्फ्यूज करने वाला हूँ यहाँ पर एक विंडो जो की टूटा और यह गूल गया चुका इधर से और गाईज मैं अब जाने वाला हूँ बाहर और इसको गोड़ा सा टाइम लगेगा क्यों गाईज वो बहुत स्लो चल रहा है और इसका मैं फाइदा उठा सकता हूँ यहाँ पर गाईज एक और भी नहीं यहाँ पर मैं इसे जल्दी से चेक कर लेता हूँ उसके आने से पहले देखते हैं इसमें से हमें क्या मिल सकता है यहाँ से कहा हैं इसे हैं से मुझे कुछ नहीं मिला और गाईज मैं क्राउच करके चलना क्यों firms को देखना पाए यहाँ पर भी एक वीन है इसे उखर मैं छुपके प्राइक करने वाला की मैं इसमें से मुझे कुछ मिल जाए काईज कुस्तळ तो मिलना चैज्ए में से इसमें स बाहर और देखते हैं गाइज इस बार ये चप में फसता है या फिर नहीं हमारे मैं इसे पीछे अपने बूलाने वाला हूं तो गाईज फाइनली यहां आ चुका है और मैं अपने पीछे पीछे लाओंगा इसे और यहां से मैं जमत मार दूँगा कौकि गाईज मैं यहां से इस बीन को चेक करने वाला हूँ जल्दी से कर भाई यह तो डोर के बिल्कुल पास है आ गया तो भाई लेने के देने पड़ जाएं गाईज इतना रिस्क लेकर मैंने चेक किया लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला और लास्ट यह बच्चा हुआ है आना जाए भाई हालत खर रहा वजाए गाईज जल्दी जल्दी कर ले भाई जल्दी जल्दी कर और यहां से 859 अभी एक कोड गाईज कहां यूज होने वाला मुझे नहीं पता हूँ गाईज यह कोड यहां यूज हो चुका है उस कैस रेजिस्टर के पास और गाईज मुझे वहां जाने के लिए इसे एक बार फिर से बाहर ले जाना पड़ेगा तभी गाईज मैं यूज कर सकता हू उस कोड का और देखता हूं गाईज इस कोड के अंदर हमें क्या मिलता है गाईज मतलम उस कैस रेजिस्टर के अंदर हमें क्या मिलता है गाईज मेरे पीछे पीछे तो नहीं आया आजा भाई पीछे पीछे तभी तो मैं अंदर जाओंगा यह तो गलत बात है तो तो पीछ रखना पड़ेगा कहीं आके पकड़े ना ले गाई यहां से मैं निकलता हूँ और दोनों तरफ देखता हूँ गाईज वह यह रहा एक बार इसे अंदर ले चलेंगे गाईज और फिर गाईज हम चलने वाले हैं अब दूसरी जगह पर अभी हम आये हैं कैफिटेरिया में दे अब यहां से बार चलते हैं सबसे पहले आप देख सकते हैं यही वह बच्चा जिसे हम यहां से रेस्क्यू करवाना है यहां पर लॉक लगा हुआ है और मेरे पास गाईज अभी ही कोई ने देखते हैं गायज क्या होमारे पीछे पीछे आ चुका है यहां पर गाईस तीनumesheen है यह कोक किए क्या बच्चन मार्क बना हुआ है और ही भी कोल्ट्रिंह का यह कोईन कोईश्लूट काईज क्याइज यह कोईन यहां के लिए युजी रूब Administration आभा से और कुछ गी रहा है क्या गीरा को गीरा मेरे क्याल से कॉछ जो बाहरं ईधर ज ensures क्या मैं इसको यूज़ करके इस आईस्क्रीम में को कर सकता है तुर भ। सबसे पहले मैं यहाँ से जाने वाला हूँ एक नए एरिया में जो कि हमारा का स्टॉल का एरिया तो गाइस हम जल्दी से चलते हैं स्टॉल में क्यों गाइस मुझे ऐसा लगता था यहां पर मुझे एक मेंच चीज मिल चुका है यहाँ पर गाईज मैं आ चुका हूँ स्टॉल में और गाईज यहाँ पर मैं बाहर जाने वाला हूँ गाईज यहाँ पर यह देख सकते हुए है आईस क्रीम मैन और गाईज मैं इसके मत्थे पर बजा दिया हूँ और गाईस एक निट के लिए भी होस हो चुका है तो गाईसे फेकते हैं बस के अंदर अपने वैन में और गाईस यहां से मैं कुछ ढूनने कोश्र करता हूँ कुछ ऐसा चीज जो मेरे काम आ जाए यहां से गाईस मैं सब जगे ढूनने वाला हूँ देखता हूँ गाईस कुछ ऐса चीज जो मेरे काम आ जाए पैट्रोल केन ओके गाईस यह पैट्रोल केन मुझे मिल चुका है और मुझे नहीं लगरा गाईस कुछ मिलने वाला है का ऑउके यह सर्टर पका बंत होगा यह सर्टर बंत है और बाहर से गाईज मुझे बस एक ही चीज मिला वो है पैटरोल कैन गाईज यहां से गेट बंद करते हैं और जल्दी से चलते हैं गाईज एक बार और कैफेटेरिया में और देखते हैं गाईज यहां से हम पिछली बार कुछ ढूणनी पायते हैं लेकिन इस बार मैं कुछ की कोशिश करूंगा तो फाइनली गाइज हम आ चुके हैं कैफेटेरिया में अपना ये गन उठा के तो गाइज मेरे को सबसे पहले इसको अंदर ही फेकना पड़ेगा क्योंकि गाइज वो एक मिनट के लिए भी होसता तो मुझे नहीं लगता है वो यहां आने वाला है अरे नहीं और हित अंदर ही था भाई यह चल क्या रही है स्कैम हो रहा है भाई मेरे साथ यहां पर गाइज वा चुका है और गाइज अब मेरे को लग रहा है इससे पार जाना पड़ेगा यहां से गाइज मुझे कुछ ऐसे ढ़ोणना पड़ेगा जो मेरे काम आज पिछली मुझे कुछ नहीं मिला यहां से हाई मुझे कुछ नहीं मिला और यह आचु कर रहा है तो यहां ? यहां से और रॉल का फिर्ञाल है यहां से उठा लेना चाहिए या जा कि मीरा काम आ सकते हूं better यार साइट से गया मैं इसके बहुत ही दिमा खराव कर रहा है गाईज यह मेरा और गाईज मुझे यहां से और कुछ नहीं मिला तो गाईज इसे भी लेके चलते हैं अब हम अपने वापस से गाईज यहां पर एनमीज क्लोज नोट टे गुड टेम ओके गाईज यहां पर मैं जाने वाल हूँगा प्लेगराउंड में और देखता हूँ गाईज मुझे क्या क्या मिल सकता है प्लेगराउंड में तो गाईज मैं आ चुका हूँगा प्लेगराउंड में गाइस चलते हैं इस बस से बाहर और देखते हैं गाइस क्या होता है यहाँ पर मुझे कहीं दिख नहीं रहा और काइस यहाँ पर मुझे एक होल दिख चुका है जहाँ पर मैं क्राउच करके जाने वाला हूं मुझे ऐसा लगता है यह एक सीक्रेट रास्ता है यहाँ से जाने का और गाईज यहां पर एक ट्रैप डोर लगा हुआ है क्या यह खुलेगा यू हैब यूज़ दा ओके गाईज मेरे पास ओईली और गाईज फाइनली यह खुल चुका है मुझे नहीं लगा था गाईज यह खुलने वाला है लेकिन गाईज ये खुल चुका है और यहां क्या होने वाला है यहां पर गाईज कुछे जूले जूले लगें और कुछ यहां पर गाईज एक गैस स्टेशन है और गाईज मैं पैट्रोल टैंक लाएता तो मुझे ऐसा लगता है मेरे को यहां से पैट्रोल भरवाना पड़ेगा तो जलदी से चलते हैं उस पैट्रोल कैन को ले आते हैं और यहाँ से पैट्रोल भरवाते हैं कया हमारे वेन में पैट्रोल कम हो गया इसलिए юजर अनय गाई इस कुछ और लॉजिक होगा वो हमें आगे समझाएगा इसलिए जल्दी से हम चलते हैं van में और वहां से लाते हैं petrol केन तो यहां पर petrol केन है मैंने इसे उठा लिया है और आवाज होती है वो कहीं न कहीं से तो आ जाता है लेकिन उतने देर हो चुका है मुझे कहीं दिखाने मैं जाने वाला हूँ जल्दी से तो finally guys मैं crouch करते करते आ चुका हूँ और यहाँ पर guys मैं भर लेता हूँ इसमें पैट्रोल तो guys देखते हैं कितना time लगता है इसे भरने में तो finally guys हमने petrol fill कर लिया है अपने petrol can में तो guys मैं अपने fill petrol can को ले की आ चुका हूँ एक लोग्वें के पास और यहां पर गाईज आचुका है या पर कोई रास्ता है के यहां पर फिल Shiri मूं को समानों मतनीं यह चोरी करने का कोई मूट मूं है तर बतासर में यहां से कैसे जाओं यहां पर गाईज एक और कोर रास्ता है मुझे ऐसा लगता है मैं इसे कन्फ्यूज कर सकता हूँ क्योंकि गाईज अगर मैं यहां से घुम के गया और वैन के अंदर बैट गया तो गाईज यह मुझे नहीं देखने वाला गाईज जल्दी से चलते हैं यहां से बाहर नहीं यहां रही आसपासी है मेरी वैन निकल चुकी है सीधा पार्किंग के लिए मैं आ चुका हूँ पार्किंग में और यहां मुझे क्या करना है मुझे है नहीं पता लेकिन गाईज जो भी कर Nああ यहां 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 देख सकते हैं आप Cafeteria, Stroll, Playground और Parking हमने start किया था Neverhood से यहां पर 5 location है मैं 3 location घुम चुका हूँ और Neverhood से तो मैं आया था तो मेरा last location ना चुका है गाइस पार्किंग गाइस चलते हैं यहां से बहर और गाइस वो पहले से यहां से आ चुका है गाईज ये गेटवेट भी खुले हुए हैं गाईज मैं यहां से जाने वाला हूँ मैं यहां से जाने वाला हूँ मुझे कुछ नहीं पता गाईज चलते हैं गाईज प्लेगराउंड में मैंने प्लेगराउंड गाईज पूरा गुमन ही था पर मैं ऐसे या गया था तो guys जलदी से चलते हैं प्लेगराउंड में और देखते ह Gomez वहाँ से मुझे क्या मिल सकता है मैं guys पूरे अंदर नहीं गया था प्लेगराउंड में मैंने यहाँ से सिर्फ एक गन उठाया था जो कि guys आप देख सकते हैं यह है वो गन तो गाइस इस गन को मैं उठाने वाला हूँ दुबारा से और एक शॉट मार की गाइस मैं यहां से छान बिन करने वाला हूँ वो यहां आ तो गया होगा लेकिन गाइस कहां है मुझे देखना पड़ेगा गाइस वो ढोल रहा है गाइस यहां पर पार्क में और आजा भाई त यहां पर जूले लगे हुए हैं लेकिन गाइस कुछ मिल नहीं रहा यहां से जाने का भी कोई रास्ता नहीं है एक यह जैसी भी की तरह कोई लगी हुई है डोर है जिसमें और यहां पर एक ग्रीन बटन इसमें दबा देता हूं यह लीवर है गाइस लीवर पुश करके लाना पड़ेगा मेंगा तीनों लीवर का िध्वाक दोगनीशन की बन चुका है और एक सब्य लगता है मुझे उस्साइड जाने की जरूरत है और यह हैंसे और कि इस साइड में जाने वाला हूं और फाइनली गाइज मैं आ चुका हूं कराउच करके साइड में और मेरे को गाइज मुझे ऐसा लगता है यहां से का जगह है और यहां से गाइज बैंचेस ही बैंचेस लगे हुए है और गाइज कुछ मिलने रहा मुझे यहां पर गाइज एक बैठने का जगह भी है लेकिन गाइज अभी तक मुझे कुछ नहीं मिला यहां से और देखते हैं क्या मिलता है हमें यहां से यहां से मुझे अभ मुझे कुछ मिल जाए एक बार और गाइस ट्राइ करते हैं यहां पर मुझे एक जैकेट मिल चुका है गाड जैकेट और गाड जैकेट में मुझे मिल चुका है ओफिस की गाइस मैंने ऐसा बोला था यहां ऐसा हो इनी सकता कि यहां पर गाइस मुझे कुछ ना मिले तो गाइ लेकिन इस ओफिस की को रखके मुझे अपने गन को उठाना पड़ेगा तो जल्दी चलते हैं वैन के पास तो फाइनले गाईज मैं आ चुका हूं वैन के पास इस ओफिस की को गाईज अंदरी फेक देते हैं और गाईज अब अपना गन उठा के लाते हैं क्योंकि गाईज य कि जादा बात नहीं है जल्दी से चलते हैं इस वैन में बंद करते हैं डोर और अब गाइस चलते हैं पार्किंग में तो गाईज मेरी वैन निकल चुकी है पार्किंग के लिए और गाईज अब देखते हैं पार्किंग में क्या होगा गाईज मेरी वैन आ चुकी है पार्किंग में और गाईज पिछली बार मैं आया था तो मैं यहां से जल्दी से चला गया था लेकिन गाईज इस बार मैं जल् अठा लेता हूं गाईज इसे की को गाईज ओफिस की को गाईज मुझे ऐसा लगता है ओफिस यहीं होगा कहीं और यहां पर गाईज दो रास्ते हैं एक सामने जाता है और किदर तो गाईज मैं सामने वाले रास्ते पर जाने वाला हूं और गाईज वो आ चुका है लेकिन ग बहुत सारे शटर है फाइनली गाइज मुझे की रूम मिला है और मुझे गाइज ही लगता है यह है ओफिस रूम इसे गाइज मैंने बंद कर दिया है बाहर से और गाइज यहां से मुझे कुछ मिलेगा या फिर नहीं यहां पर गाइज एक ब्रीफ केस है और गाइज यहां पर कुछ आईडी है, सोफी आईडी, यहाँ पर फैमली आईडी, डोनाल्ड, डोनाल्ड का नाम गाईज मैंने देखा था, मुझे असा लगता है, मेरे को डोनाल आईडी उठा लेना चाहिए, यहाँ से, यहाँ से यहाँ से मैं एक्जिट तो हो चुका हूँ, क्या उसने मेर को देखा है मुझे नहीं पता गाईज वो मेरे को अभी तक नहीं दिखा बस शुरू के टाइम पे दिखा था और मैं गाईज यहां से जल्दी से एकजिट होने वाला हूँ और देखते हैं गाईज वो है कहां मुझे नहीं पता गाईज जल्दी पर आईडी में देखा था डोनाल का नाम आ रहा था था तो गाइज मैंने वाइड उठा ली और गाइज अब मैं चलने वाला हूं बाहर उससे पहले गाइज इसे बिहोज करने वाला हूँ मैं इस डूर को ओपन करता हूँ देखता हूँ कहा मिलता इस बार फिर वो अंदर के साइड है तो गाइस इस बार मैं इस डूर को खोलता हूँ आजा तरको मैं बुला के मारूंगा भाई तरको मैं बुला के मारूंगा इस थोड़ा गयाब बना और इसे ले के चलते हैं guys अंदर में क्यों guys इसका use होगा अंदर के side यहाँ पर मैंने door खोल लिया है और guys यही वो open हो चुका है और यहाँ पर यह door खुल चुका है यहाँ पर एक दूसरा door है इसे भी मैंने खुल दिया है यहाँ पर एक तीसरा door है जो कि guys बाहर ही आता है गाइस मैं नीचे आ चुका हूँ और यहां से एक और रास्ता है इसका एक और डोर है यहां से क्या मुझे कुछ मिलने वाला है यहाँ पर गाइस मुझे एक की मिल चुकी है और गाइस यह एक रास्ता है यहां खुलता है यह सीधा बस के पास खुल रहा है मैंने सीधा इसे ख काम हो चुका है और गाइज मुझे ऐसा लगता है स्टोल का भी काम हो चुका है तो गाइज एक ही लास्ट आप्शन बसता है वो है पार्किंग का तो फाइनली मैं आचुका हूँ पार्किंग में अपने आइस्क्रीम बस को लेके यहां पर मुझे ऐसा लगता है इसकी का यू एक बार और बिहोस कर दो ना उसे तो गाईज सही रहेगा नहीं तो मेरा जीना हराम कर देगा गाईज मैं कब से उसका वेट कर रहा हूँ लेकिन वो आ नहीं रहा है मैं सोच रहा हूँ कि एक बार आ जाए मैं उसे एक बार बिहोस कर दो फिर मैं अपना काम करूँगा लेकिन वो आख नहीं रहा है यहाँ से गाइस मैं इसे फेक देता हूँ अपना ये पैंट बॉल ठा लेता हूँ और गाइस उसका वेट करता हूँ आने का यहाँ से गाईस एक रास्ता है जो की जाएगा उपर की तरफ और गाइस मुझे ऐसा लगता है यही से गाइस कुछ मिलने वाला है यहाँ से गाइस यह एक बैंड रोड है यहाँ से मुझे ऐसा लगता है यही कुछ मिलने वाला है मुझे इस डूर को खोलता हूँ गाइस और यहां पर एक सिंडिया नीचे जा रही है सिंडियो से गाइस मैं नीचे जाता हूँ और गाइस यह कहां आ चुका हूँ मैं यह कहां आ चुका हूँ मैं यह क्या सीग्रेट रास्ता था गाइस यहां पर मेरे ख्याल से मैं यहीं से गया था ना हाँ गाइस सीग्रेट रास् उठाना है गाइस मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे यहां से क्या उठाना है और यहां से गाइस और कुछ मिलेगा नहीं गाइस यहां से और कुछ नहीं मिला मुझे और गाइस क्या होगा मेरे को और कुछ चीज नहीं मिलने वाला क्या यहां से मुझे नहीं पता गाइस मुझ कुछ और मिलने वाला है या फिर नहीं यहां से गाइज मैं जाने वाला हूँ उपर की तरफ और गाइज कुछ चीज मेरे को ढूंड़ना है मुझे समझ नहीं आ रहा हो क्या है लेकिन गाइज ढूंडना तो है अब देखते हैं गाइज वो क्या चीज होगी जो मुझे ढूंडना है यहां पर यह आफिस रूम है और और कुछ नहीं है गाइज यहां पर मेरे को देखते हैं गाइज कुछ मिलता है या फिर नहीं मैं दूसरे साइड में जाने वाला हूँ और यहां से भी गाइज कुछ नहीं है यहां पर गाइज सटर लगे हुए सारे कमरों की और कुछ मिल नहीं रहा और यहां पर एक्जिट है और गाइज मुझे अभी तक कुछ मिल नहीं रहा देखते हैं गाइज कब तक मुझे कुछ मिलता है गाइज मैं अपने गन को लेके डोल रहा हूँ इधार उदारे गाइज मुझे कहीं जगह नहीं मिल रहा और यह आ चुका है गाइज इस एक बार और मेर को लग रहा है भी होस करना पड़ेगा तो गाइज मैंने एक बार और इसे रख के बज्जा दिया है यहाँ पर गाइज मैं अपने इस लॉक्ट यह किस से खुलेगा भाई इस लॉक्ट गाइज यहाँ पर एक बटन दिख रहा क्या मैं इस पर शूट कर दूँ नहीं गाइज इसे कुछ हुआ या फिर नहीं ओके गाइज यहाँ से सटर खुल चुका है और क्या चाहिए इसे इस सिम इस हैस नो फ्यूल ओकी गाइज यहाँ पर मुझे फ्यूल की अब जरूरत है उठातें गाइज जल्दी से इस फ्यूल को और देखतें गाइज क्या होता है इसमें हम जल्दी से फ्यूल भर देते हैं और इस कार का गाइज यूज का है मुझे देखना पड़े का गाइज इसमें मैंने फ्यूल भर मैं आ चुका हूँ अभी से लेकर ऊपर कोई बहुत ज्यादा इस गाड़ी की में मौने वाला हूँ इसे पिछे आजा पीछे आजा एंडे सामने चलों हम से एसका मैं इसे तोड़ सकता हो ओं है मैं जाने वाला हूँ जल्दी से नीचे की तरफ और ढूरने वाला हूँ कुछ और चीज गाइज मुझे ऐसा लगता है सब चीज का यूज हो चुका है एक लास्ट चीज बचा है वह गाइज इस पिलर का तो गाइज इस पिलर का गाइज मुझे ऐसा लगता है यहां पर यूज ह करते हैं वाइस फिर अपना काम करेंगे और गाइस वह आ रहा है मेरे पीछे-पीछे यहां से मैं जाने वाला हूं सीधा अपने वैन में और वहां से उठाने वालों अपने गन को अभी इसमें गाइस तीन एमो बाकी है आजा भाई जल्दिया मत्थे बाई बजाना पड़ता तो जल्दिय से उठा के चलते हैं स्पीलर को और वह जगह आ चुकी है यहां से मुझे ऐसा लगता है क्राउच करके नहीं कैसे जाओंगा भाई जगह नहीं बना भाई अभी ऐसा लगता है मुझे जगह तो बन चुका है यहां पर गाइस क्या इसका यूज होगा ओकी यह खुल चुका है और यहां पर मैं अंदर जा सकता हूं अब यहां पर डीजे वीजे का समान रखा हुआ है मसीन मसीन रखे बड़ी बड़ी सी और यह च्छत तूट रहा है क्या क्या यह च्छत तूट रहा है वेट यह होने क्या वाला है मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे करूं गाइस क्या मेरे को समझ नहीं आ रहा मेरे को गाइस देखना पड़ेगा कुस चीज लाके में फेक सकता हूं यहां पर यहां पर गाइस मैं क्या करूं यहां पर गाइस एक वायर का आप्शन आ रहा है मैंने इसके दबाय और यह लाइट गिर चुका है नीचे क्या चूकि एंदर मुझे इसा लगता का Points कूorkर की कि मुझे मिल चुका है केज की और गाईज का यूज करके क्या हम बाहर जा सकते हैं उस बच्चे को क्या निकाल सकते हैं इस लेडर का यूज करते हैं गाईज यह लेडर लग चुकी है और गाईज अब हम उपर जाने वाले हैं तो फाइनले गाईज हम आ चुके हैं उपर क्राउच करके गाईज यहां से निकलते हैं बाहर और गाईज क्या यह उसी केज की की है जहां पर वो बच्चा कैद है गाईज यह मुझे नहीं पता लेकिन गाईज यहां पर यह केज की लिख रहा था और गाईज सुन मेरे को देख लिया है यहाँ पर मैं इसे बंद करने वाला हूँ और इसे खोलते हैं क्या यह खुलेगा मुझे नहीं पता ओके गाईज मुझे नेवर हुड ऑप्शन पर जाना पड़ेगा इसे खोलने के लिए और क्या वो आ चुका है मेरे पास मुझे लगता है वो आ चुका है काईज मेरे को विश्वास नहीं हो रहा कि मुझे वो की मिल चुकी है और गाईज मैं यहाँ से जा चुका हूँ नेवर हुड ऑप्शन के पास गाईज यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉक खुल चुका है और यह बच्चा चाथ हो चुका है इसके नेक में गाईज मुझे असा लगता है पैन है और गाईज अभी भी यह वैन चल रही है और यह चलते वैन से कूद है वाउ यह तो बड़ा करामाती निकला गाईज यह पर यह अपना फैन लेके जा चुका हुद दूसरे साइड पर और यहाँ पर गाईज इस बच्चे के पर सकथ चुका है और यह बच्चा हो चुका है खुष और यहाँ पर इसमें गाईज एक मिक्सर चुरा लिया और यहीं पर गाईज हमारा गेम हो जाता है कमप्लीट I hope आपको ये वीडियो पसंदा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेर करें और आप ऐसे गेमिंग रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं और आइस क्रीम का 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th पार्ट भी देखना चाहते हैं तो प्लीज गाइस हमारे चैनल को सस्क्राइब करें इस चैनल पर इसके नेक्स्ट के पार्ट भी आने वाले तो गाइस आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई